नमस्कार मित्रों, भाग्य निवारण चैनल में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज navratri पर्व के दूसरे दिन माँ ब्रह्मचारिणी की पूजा अर्चना की जाती है। साधक इस दिन अपने मन को माँ के चरणों में लगाते हैं। ब्रह्म का अर्थ है तपस्या और चारिणी का यानी आचरण करने वाली। इस प्रकार ब्रह्मचारिणी का अर्थ हुआ तप का आचरण करने वाली। माँ के दाहिने हाथ में जप की माला है एवं बाएं हाथ में कमंडल रहता है। इस दिन साधक कुंडलिनी शक्ति को जागृत करने के लिए भी साधना करते हैं, जिससे उनका जीवन सफल हो सके और अपने सामने आने वाले किसी भी प्रकार की बाधा का सामना आसानी से कर सके। माँ दुर्गा जी का यह दूसरा स्वरूप भक्तों को अनंत फल देने वाला है। इनकी उपासना से मनुष्य में तप, त्याग, वैराग्य, सदाचार, संयम की वृद्धि होती है। जीवन के कठिन संघर्षों में भी उनका मन कर्तव्य पथ से विचलित नहीं होता है। माँ ब्रह्मचारिणी देवी की कृपा से उसे सर्वत्र सिद्धि और विजय की प्राप्ति होती है। दुर्गा पूजा के दूसरे दिन इन्हीं के स्वरूप की उपासना की जाती है। इस दिन ऐसी कन्याओं का पूजन किया जाता है कि जिनका विवाह तय हो गया है लेकिन अभी शादी नहीं हुई है। इन्हें अपने घर बुलाकर पूजन के पश्चात भोजन कराकर वस्त्र, पात्र आदि भेंट किए जाते हैं। भगवती को नवरात्र के दूसरे दिन चीनी का भोग लगाना चाहिए। ब्राह्मण को दान भी चीनी ही देनी चाहिए। मान्यता है कि ऐसा करने से मनुष्य दीर्घायु होता है। इनकी उपासना करने से मनुष्य में तप, सदाचार आदि की वृद्धि होती है। ब्रह्मचारिणी का स्वरूप पूर्ण ज्योतिर्मय है। माँ दुर्गा की नौ शक्तियों में से द्वितीय शक्ति देवी ब्रह्मचारिणी हैं। ये देवी शांत और निर्मग्न होकर तप में लीन है। मुख पर कठोर तपस्या के कारण अद्भुत तेज और क्रांति ऐसा अनूठा संगम है जो तीनों लोकों को उजागर कर रहा है। तपस्या का मूर्तिमान रूप है। इस देवी के कई अन्य नाम हैं, जैसे कि तपस्याचारिणी, अर्पणा और उमा। देवी ब्रह्मचारिणी जी की पूजा का विधान इस प्रकार है कि सर्वप्रथम आपने जिस देवी देवताओं एवं गणों एवं योगिनियों को कलश में आमंत्रण किया था, उनकी फूल, अक्षत, रोली, चंदन से पूजा करें। उन्हें दूध, दही, शर्करा, घृत व मधु से स्नान कराएं। व देवी को जो कुछ भी प्रसाद अर्पित कर रहे हैं उनमें से एक अंश इन्हें भी अर्पण करें। प्रसाद के पश्चात आचमन और फिर पान सुपारी भेंट कर इनकी प्रदक्षिणा करें।
कलश देवता की पूजा के पश्चात इस प्रकार से नवग्रह, दस दिक्पाल, नगर देवता, ग्राम देवता की पूजा करें। इनकी पूजा के पश्चात माँ ब्रह्मचारिणी की पूजा करें। देवी की पूजा करते समय सबसे पहले हाथों में एक फूल लेकर प्रार्थना करें। इसके पश्चात देवी को पंचामृत स्नान करावें। फिर भांति भांति से फूल, अक्षत, कुमकुम, सिंदूर अर्पित करें। देवी को अरुहल का फूल या कमल का फूल काफ़ी पसंद है तो उनकी माला देवी को पहनाएं। प्रसाद बाद में पान सुपारी भेंट कर दक्षिणा करें। घी व कपूर मिलाकर देवी की आरती करें। अंत में क्षमा प्रार्थना करें। ये मंत्र जप 108 बार जरूर करें। या देवी सर्वभूतेषु माँ ब्रह्मचारिणी रूपेण संस्थिता, नमस्तस्यै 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 नमो नमः। जय माँ ब्रह्मायणी। दोस्तों, आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और ये नित्य रोज नया वीडियो पाने के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें और हमारे वीडियो को शेयर करें। धन्यवाद।